Hello student, welcome back to Humanities Adda247। This Anita Sharma और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप लोगों तक शेयर करनी थी और ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके CUET 2024 के यूजी एग्जाम को लेकर के, राइट। कि बहुत सारे बच्चों का डाउट था कि मैम जो हमारा हाइब्रिड मोड पर जो एग्जाम होने वाला है तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि किस सब्जेक्ट का एग्जाम हमारा ऑफलाइन होने वाला है, किस सब्जेक्ट का एग्जाम हमारा ऑनलाइन होने वाला है, और ये कब पता चलेगा कि इसका एग्जाम हमारा इस डेट को होने वाला है। तो काफ़ी सारे ऐसे कन्फ्यूजन है, काफ़ी सारे ऐसे डाउट है, काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके दिमाग में भी चल रहे हैं ना। तो मुझे लगता है कि आज आपको ये इस वीडियो को देख करके सारे डाउट आपके क्लियर होने वाले हैं, राइट। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि किस सब्जेक्ट का एग्जाम ऑफलाइन मोड पर होने वाला है। तो ये हिंट जो है वो हमें मिल ही चुका है। इस हिंट के थ्रू हमें पता चल गया है कि किसका एग्जाम आपका ऑफलाइन होने वाला है, यानी कि जिसके सबसे ज्यादा रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किए गए हैं उनका एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होने वाला है। इसके अलावा बाकियों का जिसके कम रजिस्ट्रेशन हुए हैं वो ऑनलाइन होने वाला है। तो यहाँ पर सुबह मैंने बताया था कि 13 सब्जेक्ट को लेकर के अभी तक ये संभावना जता रही, जताई जा रही है कि इनके एग्जाम जो होंगे वो ऑफलाइन मोड पर होंगे, यानी कि पेन पेपर मोड पर होंगे। किस किस का? अर्थशास्त्र हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, बिजनेस इकोनॉमिक्स हो गया, अकाउंटेंसी हो गया, बुक कीपिंग हो गया, बायोलॉजी हो गया, बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, बिजनेस, बिजनेस स्टडीज हो गया, और आपका फिजिक्स हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, इंग्लिश हो गया, जनरल टेस्ट हो गया, हिंदी हो गया, हिस्ट्री हो गया, मैथ्स हो गया आपका, और क्या हो गया आपका, केमिस्ट्री हो गया, ठीक है, और आपका पॉलिटिकल साइंस हो गया। तो ये 13 सब्जेक्ट हैं जिनका एग्जाम जो है वो एक ही शिफ्ट में करवाया जाएगा, यानी कि इनका जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन मोड पर, पेन पेपर मोड पर होने वाला है, राइट। अब मैडम ये कैसे पता चलेगा कि हमारी इसकी डेट जो है वो कब आने वाली है, ताकि हमें ये पता चल जाए कि हमारे इस डेट को जो है हम अपने सब्जेक्ट का ऑफलाइन पेपर देंगे, है ना। तो ये डेट आपको पता चलेगी next week of the final date and, and the subject eligible for the pen paper mode will be determined by the UGC. यानी कि हिंट तो हमें पता चल चुका है, हिंट तो मिल चुका है हमें कि इन इन सब्जेक्ट के ऑफलाइन पेपर होने वाले हैं। इसके अलावा यूजी की तरफ से एक बार और जो ये नोटिफिकेशन आ जाएगा पक्की तरीके से, तो हमें क्या करना है, हमें उसमें डेट भी पता चल जाएगी और किस सब्जेक्ट का एग्जाम जो है वो कैसा होने वाला है, ऑफलाइन या ऑनलाइन होने वाला है, तो वो नेक्स्ट वीक तक पता चल जाएगा। तो नेक्स्ट वीक का इंतजार कीजिएगा। और अगर आपको अपडेट, रेगुलर चेक करनी है वो क्या कर सकते हैं, सीयूईटी की मेन ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा एक चीज और बताना चाहूंगी मैं कि यहाँ पर नंबर ऑफ एप्लीकेंट जो है वो जिन्होंने फीस पे कर दी है और जो एक डाटा तैयार किया गया है, डाटा जो है वो आपका 2024 का इतना डाटा, यानी कि इतने बच्चों ने फीस समेत जो है वो क्या कर दिया गया है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर दी गए 13.4 लैक्स। 23 में इतना था, 22 में इतना था। मेल कैंडिडेट इस बार जो है वो 7.1 लैक्स और फीमेल कैंडिडेट जो है वो 6.3, यानी कि कंपेरेटिव टू लास्ट ईयर के फीमेल कैंडिडेट का रेशो बढ़ा है। तो कहने का मतलब ही कंपटीशन होने वाला है बहुत टफ। टफ क्यों होने वाला है कि मैडम इसमें डाटा तो पिछले साल के मुकाबले थोड़ा सा कम दिख रहा है, बिल्कुल कम दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर नंबर ऑफ पेपर जो है इस बार स्टूडेंट ने ज्यादा फिल की है कंपेरेटिव टू लास्ट ईयर के, इसलिए इसलिए कंपटीशन जो है वो थोड़ा सा यहाँ पर कंपटीशन हेल्दी कंपटीशन होने वाला है, थोड़ा सा टफ कंपटीशन होने वाला है।
लेकिन बच्चा, जिस बच्चे का स्कोर CUET का जितना अच्छा होगा, जितनी अच्छी प्रिपरेशन आप लेकर जाओगे, उसी के हिसाब से आप इस बड़े से कॉम्पिटिशन को बीट कर पाओगे। अब प्रिपरेशन कहाँ से करोगे, तो आप इसके लिए अड्डा 24/7 के क्या कर सकते हैं, प्रीमियम बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अड्डा 24/7 का मैं यहाँ पर पूरी तरीके से बता देती हूँ कि सबसे पहले आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक करना है, देन यूजी पे क्लिक करना है, देन आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, साइंस के हो या फिर जीटी लैंग्वेज करना चाहते हैं, तो ये प्रतिज्ञा टू, ये प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ जो है वो आपका मंडे से स्टार्ट हो रही है, यानी कि फिफ्टींथ अप्रैल से इसकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है। तो जाकर के एक अच्छी प्रिपरेशन लीजिएगा। इसके अंदर आपको टीचर्स का खजाना यानी कि प्री रिकॉर्डेड वीडियो डिटेल के अंदर मिल रही है और साथ साथ में आपकी जो लाइव क्लासेस चलेंगी उसमें आपको पढ़ाया भी जाएगा, लाइव भी क्लासेस लिए जाएंगे और साथ साथ में आपकी रिवीजन भी कराई जाएगी। तो इसकी क्लासेस 15 से स्टार्ट हो रही है। इसके अलावा जो बच्चे टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं कि हमारा कंसेप्ट क्लियर है, हमें तो टेस्ट सीरीज लगानी है, तो टेस्ट सीरीज भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा बुक्स भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके अलावा क्या कर सकते हो, सिलेक्शन किट भी ले सकते हो जिसमें आपको बुक भी मिलेगी, इसमें हाइब्रिड मोड पर आपके टेस्ट भी मिलेंगे, पीवाईपीज भी मिलेंगी, मतलब कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिलेंगे आपको साथ साथ में, तो आप सिलेक्शन किट भी ले सकते हैं। तो किसी को भी आपको ऑर्डर करना है या कोई भी आपको परचेज करना है। इसके अलावा एक चीज और बता दूं, अगर आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट का बैच चाहिए है ना, कि मुझे मेरी हिस्ट्री और पॉलिटी स्ट्रांग है और मुझे अपनी ज्योग्राफी को जो है स्ट्रांग करना है, मेरी ज्योग्राफी वीक है, तो ये इंडिविजुअल भी कैप्सूल बैच निकाले गए हैं आप लोगों के लिए। तो अगर आपकी हिस्ट्री वीक है, अगर आप हिस्ट्री को स्ट्रांग करना चाहते हैं, हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, पॉलिटिकल साइंस में 200 आउट ऑफ 200 लेना चाहते हैं, तो इंडिविजुअल बैचेस भी है कि सिर्फ मुझे हिस्ट्री का बैच चाहिए, सिर्फ मुझे पॉलिटिकल का बैच चाहिए, तो इंडिविजुअल भी है और साथ साथ में आपका कौन सा है, साथ में आपके पूरे भी है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसको परचेज करना चाहते हैं, पूरे सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, ऑल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं तो प्रतिज्ञा 2.0 है, और अगर इंडिविजुअल पढ़ना चाहते हैं तो ये कैप्सूल है, राइट। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है प्रतिज्ञा 2.0 पर, राइट। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद कूपन कोड लगाना है Y four eight nine. अगर आप कुछ भी परचेज कर रहे हो, कुछ भी परचेज कर रहे हो, देन उसके बाद क्या करना है आपको, ये Y four eight nine coupon code लगा करके आप किसी भी बैच में एनरोल कर सकते हो, कोई भी चीज आप ऑर्डर कर सकते हो, कोई भी चीज किसी भी बैच में आप एनरोल कर सकते हो। Y four eight nine coupon code लगा करके मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलेगा और साथ साथ में आप एनरोल भी कर जाओगे, है ना। अगर आपको इंडिविजुअल बैच लेना इसी तरीके से, तो आप क्या करोगे, इंडिविजुअल बैच का भी यही प्रोसेस है कि आपको क्या करना है, यहाँ पर ये है आपका प्रतिज्ञा कैप्सूल बैच है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट का आपको बैच दिया जाएगा। अगर आपको हिस्ट्री स्ट्रॉन्ग करनी है तो आप उसका ले सकते हैं, पॉलिटिकल स्ट्रॉन्ग करना है वाई फोर एट नाइन, किसी भी चीज को परचेज करना है, बस इस कूपन कोड को याद रखिएगा, कॉमन कूपन कोड है ये, इसको याद कर, इसको फिल करके और क्या कर सकते हैं, अप्लाई करके इस पर आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं। तो इसी तरह की वीडियो के साथ बने रहिए Humanities Adda247 चैनल के साथ में। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ में, और इसी तरीके से प्रिपरेशन करते रहिएगा और CUET में अपना सिलेक्शन को पक्का बनाते रहिएगा, है ना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye to all.